बिहार में चोरों के होसले इतने बुलंद हो गए हैं कि अब बिहार में पुल मोबाइल टावर की चोरी के बाद प्रदेश में चोर 2 km तक रेलबे पट्री ही उखाड ले गए मामला समस्ती पूर रेल मंदल का है बताया जाता है कि बिना किसी टेंडर के ही 2 km रेल पट्री बेच दी गई मामले के खुलासे के बाद रेल मंदल ने आनन फानन ने आरपीएफ के दो अधिकारी को निलंबित भी कर दिया है इसमें रेल मंदल के जंजार पूर आरपीएफ आउटकोस्ट प्रभारी श्रीनिवास के अलावा मधुबनी के जमादार मुकेश कुमार सिंग शामिल है मामले को लेकर मंदल सुरक्षायुक ने बताया कि लोहट चीनी मिल को लेकर पंडॉल स्टेशन से रेलवे लाइन का स्क्राप गलत तरीके से गायब करने का मामला 24 जनवरी को आया था इस पर कारवाई की गई विभागी इस तर पर जाज कमेची बना कर जाज कराई जा रही है अगर दोनों पुलिस परादिकारी पर मामला सच पाया गया तो प्रात्मी की दर्श की जाएगी समस्तिपूर रेल मंडल के पंडॉल स्टेशन से लोहट चीनी मील के लिए रेलवे लाइन विछाई गई थी चीनी मील लंबे समय से बंद होने के बाद इस लाइन को बंद कर दिया गया था रेलवे लाइन की पट्री को बिना ओक्षन के आर्पीएफ की मिली भगत से स्क्रैप कारोबारी के हाथों बेचा जा रहा था कुछ माल पकड़ा भी गया जिसको लेकर दर्भंगा आर्पीएफ पोस्ट में प्राथमी की दर्श की गई कहा जा रहा है कि बेचे जा रहे स्क्रैप पे पकड़े गए दोनों पुलिस पधादिकारी का हाथ था इस मामले को लेकर बीते शुक्रुवार की देर रात तक मंदल सुरक्षा आयूक तेसके जानी के निर्थित्व में आरपीएफ के अलावा आरपीएफ की विजिलेंड SIB और CIB की टीम मन्थन करती रही मीटिंग के बाद इस मामले में मंदल सुरक्षा आयूक में जाज के लिए कमेटी का गठन किया है